Competition Hub के वीडियो लेक्चर में स्वागत है स्टूडेंट्स और आज मैं आपको त्रिकोणमिति के पार्ट चार के तहत जो है सारे क्वेश्चंस सॉरी पार्ट थर्ड होगा ये। इससे पहले मैंने आपके पार्ट टू के तहत क्वेश्चन नंबर फाइव तक के कुछ क्वेश्चंस और कुछ थ्योरी बताया था। उसी के कॉन्सेप्ट पे आधारित नेक्स्ट पार्ट है यह। पार्ट थर्ड है यह, और इसके तहत मैं आपको लगभग 20 से 25 क्वेश्चंस त्रिकोणमिति के बहुत ही इंपॉर्टेंट करवाऊंगा, और इसी टाइप के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में भी वहाँ त्रिकोणमिति के पूछे जाएंगे। तो इसको आप अच्छे से ध्यान से समझने का प्रयास करें। अगर आपको अच्छा लगता है तो लाइक एवं सब्सक्राइब करूँ जरूर करें मेरे चैनल को। और अगर आपको पीडीएफ्स मटेरियल चाहिए तो आप seven zero seven zero six three four three four eight number पे व्हाट्सअप कर सकते हैं, या आपका जो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसमें आपको जो है लिंक दिया हुआ है वेबसाइट का, तो वहाँ से आप कांटेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ पार्ट थर्ड के जो क्वेश्चन नंबर सिक्स से। पार्ट टू के तहत मैंने क्वेश्चन नंबर फाइव तक बताया था। चलिए यहाँ पर देखिए क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर छः क्या कह रहा है स्टूडेंट्स, वो देखिए two sine thirty plus tan sixty equal to cos square theta plus cos theta plus root three minus one. अब हमें कुछ वैल्यू पते हो, पता होता है, जैसे यहाँ पर हमको पता है कि टू साइन थर्टी का वैल्यू क्या होता है, तो साइन तीस का वैल्यू एक बटे दो होता है और टेन साठ का मान कितना होता है, तो रूट थ्री होता है। तो वो सारा वैल्यू हम यहाँ पर लिख लेंगे। ठीक है, cos square theta plus cos theta plus root three minus one. अब देखिए यहाँ पर भी ये रूट थ्री और ले, लेफ्ट और राइट दोनों साइड है, तो दोनों दोनों आपस में कट जाएंगे। यहाँ पर क्या हो जाएगा, टू टू कट गया, तो ये हाफ एक एक इधर दोनों साइड, अगर इधर आएंगे तो इधर घट जाएगा या इधर आएगा तो ये जुट जाएगा। ठीक है, तो हम इसको क्या करते हैं, इस साइड ही ले आते हैं। ठीक है, तो cos square theta plus cos theta, अब माइनस वन है और इधर से भी माइनस वन जाएगा तो माइनस टू हो जाएगा, इक्वल टू जीरो हो जाएगा। अब इसको हम क्वाड्रेटिक इक्वेशन के फॉर्म में तोड़ सकते हैं। ठीक है, अब हम इसको क्या लिखेंगे, cos square theta plus two cos theta minus cos theta minus two equal to zero. और इसको हम करेंगे तो क्या हो जाएगा, कॉस कॉमन ले लेंगे तो कॉस थीटा प्लस टू, यहाँ पर भी अगर हम माइनस कॉस थीटा ले लें या वन ले लें तो सॉरी माइनस यहाँ पर वन ले लेते हैं। ठीक है, माइनस वन ले लेंगे तो ये क्या हो जाएगा, कॉस थीटा माइनस वन ले लेते हैं तो ये कॉस थीटा प्लस टू हो जाएगा। ठीक है, प्लस माइनस माइनस टू हो गया, cos theta minus cos theta, यहाँ पे cos theta cos square theta two cos theta. तो अब हम इसको लिख सकते हैं cos theta minus one into cos theta plus two equal to zero. तो cos theta equal to one हो गया और यहाँ पे cos theta equal to minus two जो कि अमान्य होगा, माइनस का वैल्यू अमान्य है, तो कॉस थीटा बराबर वन, तो आपको पता होगा कॉस थीटा कितना बराबर वन हो जाता है, कॉस जीरो कॉस थीटा यानी थीटा इक्वल टू क्या हो गया, जीरो डिग्री। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, यहाँ ऑप्शन नंबर एक क्या है, cos theta equal to zero degree. तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर क्या हो जाएगा, वन, यानी कॉस यहाँ पर जो है ज़ीरो इक्वल टू भी हो सकता है थीटा और नब्बे से छोटा वैल्यू, यानी इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सात, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो इसको हम किस तरीका से बनाते हैं वो देखिए, यहाँ पर हम इसको लिख सकते हैं ए क्यू और बी क्यू के फॉर्म में, और A cube plus B cube आपको फॉर्मूला पहले से पता होता है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं इसको। चलिए तो इसको हम क्या करेंगे कि इसको सबसे पहले हम फॉर्म में बदल देते हैं। इसको हम लिख सकते हैं साइन स्क्वायर थीटा का होल क्यू लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसको हम कॉस स्क्वायर थीटा का होल क्यू लिख देते हैं और plus three sine square theta into cos square theta को रहने देते हैं, ठीक है। अब इसके बाद क्या करेंगे, A cube plus B cube, आपको पता होगा क्या होता है, A cube plus B cube equal to क्या हो जाता है आपका ए प्लस बी का whole cube minus three A B into A A square plus B square, A sorry क्या हो जाता है तो three A B into A plus B, ये आपका फॉर्मूला होता है। A cube plus B cube equal to क्या हो जाता है, आप इसको साइड में मैं लिख देता हूँ आपका ए प्लस बी का whole cube minus three A B into A plus B, यही होता है three A B into A plus B. अब इसी को इस फॉर्म में लिख लीजिए, तो sine square theta plus cos square theta का whole cube minus three sine square theta into cos square theta minus minus three A B into A plus B, यानी sine square theta plus cos square theta, three A B into A plus B, अब plus three sine square theta into cos square theta, क्योंकि पहले से ये वैल्यू दिया हुआ है उसको तो हम छोड़ नहीं सकते, यहाँ तक तो फॉर्मूला ही है इसका ये वैल्यू, ठीक है। अब इसके आगे अब A square sine square theta plus cos square theta क्या हो जाता है one, one minus three sine square theta into cos square theta, और ये into sine square theta into cos square theta ये भी वन ही दे देता है, plus three sine square theta into cos square theta, ये ये कट गया, यानी इसका वैल्यू क्या दे देगा वन। इसका ऑप्शन नंबर एक, सात का क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, यानी एक वैल्यू आपका दे रहा है, ठीक है। तो अब क्वेश्चन नंबर आठ पर आते हैं। इस तरीका से बड़ी आसानी से हम लोग क्वेश्चन सारे क्वेश्चन को सॉल्व करते जाएंगे, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर आठ को देखिए, यहाँ पर बस कुछ नहीं करना, हर परिमेयकरण कर देना। ऊपर नीचे क्या करेंगे हम, हर परिमेयकरण करके इसको सॉल्व कर देंगे। जैसे यहाँ पर क्वेश्चंस दिया हुआ है वन प्लस साइन एक्स बटे वन माइनस साइन एक्स, ठीक है। तो इसको ऊपर नीचे गुना कीजिए, One plus sine x into one plus sine x, ये हो गया। ऊपर में क्या हो जाएगा, वन प्लस साइन एक्स का स्क्वायर बटे a minus b into a plus b यानी a square minus b square लिख सकते हैं इसको। अब ये अगर रूट हटेगा तो वन प्लस साइन एक्स बटे क्या हो जाएगा, cos square x, one minus sine square x equal to cos square x होता है। अगर रूट ओवर हटाएंगे तो कॉस एक्स हो जाएगा, यानी वन बटे cos x plus sine x बटे कॉस एक्स इसको लिख सकते हैं। और वन बटे कॉस एक्स को sec x plus sine x बटे कॉस एक्स को क्या लिखेंगे, टेन एक्स, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, sec x plus tan x, option number A एक, ठीक है। इस तरीका से हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ पर आते हैं। चलिए अब यहाँ पर देखिए a plus b plus c का होल स्क्वायर पर भी हम इसको तोड़ सकते हैं। A plus b plus c का होल स्क्वायर इक्वल टू क्या हो जाता है, आपको पता होगा, a square plus b square plus c square plus two a b plus two b c plus two c a. देखते हैं उस पर करके, यही फॉर्मूला अभी यहाँ पुट कर सकते हैं हम। तो ए स्क्वायर यानी एक का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर यानी माइनस साइन ए का स्क्वायर प्लस सी का स्क्वायर यानी कॉस ए का स्क्वायर, ठीक है, प्लस टू ए बी एक ले लेते हैं, बी का माइनस साइन ए ले लेते हैं, plus two b c, two b का वैल्यू माइनस साइन ए ले लेते हैं इंटू कॉस ए ले लेते हैं, plus two sine A, two a b b c. अब टू सी ए करना होगा तो सी का वैल्यू कॉस ए है, आई इंटू वन ले लेते हैं, यही हो गया। अब देखिए इसको हम लिखेंगे वन प्लस माइनस का कितना भी अगर स्क्वायर में दे दें, सम टर्म में रहता है पॉजिटिव हो जाता है, तो साइन स्क्वायर ए प्लस ये क्या हो जाएगा, cos square A plus minus minus two sine A, ये क्या हो जाएगा, plus minus minus two sine A into cos A, अब प्लस ये क्या हो जाएगा, टू कॉस ए। अब देखिए गौर कीजिए कुछ वैल्यू का जोड़ करके यहाँ पर क्या हो जाएगा, वन वन हो जाएगा, one plus sine square A plus cos square A क्या देगा, वन माइनस यहाँ पर देखिए टू साइन ए, यहाँ पर हम सब में ओवरऑल कॉमन भी ले सकते हैं इसका, ठीक है। तो यहाँ पर two sine A minus two sine A into cos A plus two cos A हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर हम इसको तोड़ते जाएंगे और लिखते जाएंगे। अब यहाँ पर देखिए अब हम इसको क्या लिख सकते हैं, two minus two sine A minus two sine A into cos A plus two cos A लिख सकते हैं इसको। अब हम इसको टू कॉमन ले लेते हैं, टू कॉमन ले लेंगे तो ये क्या हो जाएगा, वन माइनस साइन ए हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर भी हम कॉमन ले सकते हैं, क्या कॉमन ले सकते हैं दोनों में, तो यहाँ पर कॉस ए है तो यहाँ पर हम माइनस टू कॉस ए अगर कॉमन ले लेते हैं टू कॉस ए, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा साइन ए माइनस वन। यहाँ पर इस टर्म में आप लेने का प्रयास करें तो अगर हम यहाँ पर देखें तो यहाँ पर हम इसको ले सकते हैं। एक सेकेंड स्टूडेंट्स, यहाँ पर थोड़ा सा देख लीजिएगा, यहाँ ओवरऑल हम टू कॉमन ले लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ओवरऑल टू कॉमन ले लेंगे तो ये तो हो गया वन माइनस साइन ए। अब यहाँ पर जो है टू तो पहले आ ही गया है, तो यहाँ पर हम क्या करते हैं प्लस कॉस ए कॉमन ले लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका प्लस कॉस ए, तो इसको हम ले सकते हैं वन, ये हो गया, और माइनस साइन ए, ठीक है। तो ये लिख सकते हैं। अब इसको हम क्या लिख सकते हैं टू इंटू दोनों को टर्म में आप कर लीजिए, इसको कन्वर्ट कर लीजिए टू, ये क्या हो जाएगा वन माइनस साइन ए, ठीक है, और इंटू क्या हो जाएगा आपका यहाँ पर, यहाँ पर वन अगर नहीं कुछ है तो वन प्लस कॉस ए, ठीक है। तो इसको हम लिख सकते हैं वन प्लस, ये अगर मान लीजिए वन है तो वन प्लस कॉस ए। इस तरीका से हम इसका आंसर क्या हो जाएगा two into one minus sine A into one plus cos A. तो इसका आंसर देखिए ऑप्शन मिला लीजिए कौन सा सही होगा, two into one plus sine A, ठीक है, देख लेते हैं क्या है, two into one minus sine A, ठीक है, one minus sine A, two into one minus sine A, यहाँ पे, यहाँ पे sorry, two into one minus sine A, यहाँ थोड़ा सा लगता है मिस्टेक हो गया, चलिए इसको सुधार लेते हैं। हाँ यहाँ आ गया, ठीक है। तो यही आपका आंसर है one minus sine A into one plus cos A. यहाँ पर देखिए ऑप्शन होगा two into one minus sine A into one plus cos A, option number तीन, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री। तो इस तरीका से इस क्वेश्चन को हम सॉल्व कर लेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। थोड़ा सा स्पेस इसका भी उसमें यूज हो गया, इसको मिटा लेते हैं थोड़ा सा, ठीक है, इरेज कर देते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपके बीच में रखते हैं, ठीक। अब यहाँ पर देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पे थीटा का मान जीरो और नब्बे डिग्री के बीच में यहाँ पे आएगा, ठीक है। अब इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे उसको देखिए। अब यहाँ पे क्वेश्चन क्या दे दिया स्टूडेंट्स कि tan theta equal to root six plus root six plus root six dot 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 infinity तक गया, अनंत तक गया है। तो हम क्या करेंगे स्टूडेंट्स, इसको हम कुछ मान लेंगे, ठीक है, इसको मान करके बनाएंगे तब ये आसानी से, यहाँ पर टेन थीटा इक्वल टू ये दिया गया है, ठीक है। अब हम इसको सॉल्व करने के लिए दोनों साइड क्या करते हैं, स्क्वायर कर देते हैं। बोथ साइड स्क्वायरिंग करेंगे तो इधर हो जाएगा टेन स्क्वायर थीटा और इधर एक रूट हट जाएगा, six plus root six plus root six plus dot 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 अनंत तक जाएगा। और इसी को टेन थीटा हम माने हुए यहाँ पर दिया हुआ है वैल्यू, तो हम इसको लिख सकते हैं tan square theta plus six plus tan theta. अब इसको हम क्वाड्रेटिक इक्वेशन में लिख सकते हैं टेन स्क्वायर थीटा, ठीक है, यही चीज़ हो जाएगा, minus tan theta plus six equal to zero. अब इसको हम कन्वर्ट करेंगे क्वाड्रेटिक इक्वेशन को, आपको बनाना आता ही होगा, छः को दो और तीन के, तो यहाँ पर minus three tan theta minus two tan theta plus कर देंगे, तब ये माइनस में हो जाएगा टेन थीटा प्लस सिक्स। अब इसको हम कन्वर्ट करके आप वैल्यू निकाल सकते हैं। इसको देखिए, अब टेन थीटा कॉमन ले लेंगे तो टेन थीटा माइनस थ्री, ठीक है, और plus two into tan theta, यहाँ पर सॉरी यहाँ पे माइनस है तो यहाँ पर आ, इधर आएगा टेन स्क्वायर, तो ये भी माइनस में चला जाएगा, ठीक है, माइनस सिक्स हो जाएगा। यहाँ पे मिस्टेक हो गया था, तो ये माइनस सिक्स कर लीजिए, ये माइनस सिक्स हो जाएगा, तो टू टेन थीटा माइनस क्या हो जाएगा, सिक्स, यही होगा। Two tan theta two common ले लेंगे तो यहाँ पर टू टेन थीटा माइनस क्या हो जाएगा, थ्री, यही होगा, तभी two tan theta minus six हो जाएगा। अब ये क्या वैल्यू दे देगा, tan theta plus two into tan theta minus three, और आपको पता होगा टेन थीटा बराबर माइनस टू अमान्य हो जाएगा, टेन थीटा बराबर plus two equal to zero, और एक हो गया tan theta minus three equal to zero, जो कि ये वैल्यू क्या हो जाएगा अमान्य, क्योंकि माइनस टू दे देगा। टेन थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा थ्री, यानी थीटा इक्वल टू टेन किसका वैल्यू होता है थ्री, ठीक है। तो आप इसको यहाँ पर क्वेश्चंस पूछ रहा था आपका थ्री, तो टेन आपको पता होगा किसका होता है वैल्यू, टेन सिक्सटी का मान क्या हो जाता है रूट थ्री, तो थीटा बराबर क्या हो जाएगा साठ डिग्री। तो यहाँ पर ऑप्शंस देखिए होगा, कोई ना कोई ऑप्शंस दिया हुआ होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए तो सेक स्क्वायर थीटा का मान पूछ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या निकाला है, क्या निकाला, टेन थीटा बराबर क्या हो गया, चलिए यहाँ पे थ्री ही रहने देते हैं, अब यहाँ पर पुट कर देंगे। सेक स्क्वायर थीटा का मान पूछ रहा है तो sec square theta minus tan square theta equal to one होता है, तो sec square theta one plus tan square theta, यानी वन प्लस टेन थीटा का मान हमने क्या निकाला, तीन निकाला, तीन के स्क्वायर तीन तीन नौ एक दस, आंसर क्या हो जाएगा दस, ऑप्शन नंबर दो, ठीक है। इस प्रकार से हम क्वेश्चंस को आसानी से सॉल्व कर लिए। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। यहाँ पर देखिए cot A plus cosec A का मान निकालना है, तो यहाँ पर देखिए स्टूडेंट सबसे पहले हम क्या करेंगे, वैल्यू निकाल लेंगे, ठीक है। जैसे sine ninety minus A, sine ninety minus A equal to half दे दिया, तो ये कितना का वैल्यू होता है साठ का, तो साइन साइन कट गया तो नब्बे माइनस ए इक्वल टू साठ, तो ए इधर गया तो ए इक्वल टू क्या हो गया थर्टी डिग्री, क्योंकि ए इधर गया साठ इधर गया, नब्बे माइनस साठ गया तीस। अब ए का वैल्यू यहाँ पुट कर दीजिए, कॉट तीस प्लस कॉसेक तीस, तो कॉट तीस का मान कितना होता है, तो आपको पता होगा टेन तीस का मान यदि आपका वन बटे रूट थ्री, तो कॉट तीस का मान आपका क्या हो गया रूट थ्री, ठीक है, प्लस कॉसेक तीस का मान क्या हो जाएगा आपका कॉसेक तीस, क्योंकि सेक तीस का मान हो जाता है आपका कितना वन बटे टू, तो इसका टू हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका two plus root three. Students इस क्वेश्चन को मैंने गलत बना दिया, थोड़ा सा मैंने ध्यान नहीं दिया, ये साइन तीस का मान होता है ना एक बटे दो, यहाँ मैंने साठ दे दिया था, ठीक है। तो ये फिर से मैं इसको सॉल्व कर देता हूँ, सॉरी स्टूडेंट्स एक्चुअली ध्यान से उतर गया था, ठीक है। तो फिर से इसको हम बनाते हैं, इस क्वेश्चन को मैं फिर से बनाता हूँ, थोड़ा सा यहाँ पे मैंने मिस्टेक कर दिया था, साइन सिक्सटी मैंने लिख दिया था जबकि साइन थर्टी का ही मान होता है एक बटे दो, ठीक है। फिर से हम इसको सॉल्व कर लेते हैं, sine ninety minus A equal to sine thirty, यानी एक बटे दो किसका वैल्यू होता है साइन थर्टी का। अब साइन साइन कट गया तो ninety minus A equal to तीस डिग्री, तो ए बराबर क्या हो गया नाइन्टी माइनस थर्टी, इधर गया इधर जाएगा, ठीक है, ये इधर गया इधर, तो साठ, ए इक्वल टू क्या हो गया आपका साठ, साठ डिग्री। अब वैल्यू पुट कर दीजिए तो कॉट साठ प्लस कॉसेक साठ, तो आपको पता होगा टेन साठ का मान रूट थ्री, तो ये क्या हो जाएगा वन बटे रूट थ्री, और साइन साठ का मान आपको पता है क्या होता है root two root three by two, तो ये क्या हो जाएगा टू बटे रूट थ्री, ये क्या हो गया आपका root three one plus two बटे, अगर आप इसका एलसीएम ले लेंगे, ठीक है, तो ये क्या दे देगा आपका वैल्यू, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा दो एक तीन, ये इसको एक बार फिर से मैं लिख देता हूँ, ये तीन बटे रूट थ्री, और तीन को हम लिख सकते हैं root three into root three और बटे रूट थ्री, रूट तीन को मैंने root three into root three लिख दिया, यानी वैल्यू क्या दिया रूट थ्री, इसका ऑप्शन नंबर तीन। अगर आपको आंसर ना मिले तो आप समझ जाएँ कहीं ना कहीं त्रिकोणमिति में मैंने मिस्टेक किया। जैसे अभी मैं क्वेश्चंस बना रहा था तो मेरे आंसर नहीं मिल रहे थे, ठीक है, तो मुझे लगा कहीं ना कहीं मैंने मिस्टेक किया है, तो एक नज़र मैंने दिया तो मुझे हाँ लगा कि यहाँ पे मैंने मिस्टेक किया है। तो इस टाइप के क्वेश्चंस को आप ये भी आप देखें कि अगर एक बार में आंसर आपका नहीं मिल रहा है तो कहीं ना कहीं ज़रूर मिस्टेक हुआ है, तो उसको आप पहले देख लें कि कहाँ मैंने मिस्टेक किया है। गलतियाँ हर एक इंसान से होती है और आपसे भी वहाँ एग्जाम में हो सकती है, होगी, तो इसको आप ध्यान से थोड़ा सा करने का प्रयास करेंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चंस, इस टाइप के क्वेश्चंस को मैंने बताया ही आपको, जैसे इसको हम बदल सकते हैं, कॉट नाइन को लिख सकते थे कॉट नाइन्टी माइनस एट्टी वन, ठीक है, तो ये टेन में बदल जाएगा, और कॉट ट्वेंटी सेवन को हम लिख सकते हैं कॉट नाइन्टी माइनस सिक्सटी थ्री, और इसको रहने देते हैं, ठीक है, बाद बाकी को। अब ये बदल करके क्या वैल्यू दे देगा आपको पता है, 90 में सारे चेंज हो जाते हैं और पॉजिटिव वैल्यू देगा, यानी टेन एट्टी वन।
into cot sixty three into sorry tan sixty three into cot sixty three into आपका क्या है? कॉट एट्टी वन। तो इसको हम वन बटे कॉट को लिख सकते हैं वन बटे टेन एट्टी वन, इसको वन बटे टेन सिक्सटी थ्री और टेन सिक्सटी थ्री। तो अब ये आपस में कट जाएँगे, tan sixty three, tan sixty three, cot sixty three, ये टेन टेन आपस में कट गए। जैसे यहाँ पे डायरेक्ट भी हम, अगर इस टाइप के क्वेश्चन हो डायरेक्ट भी आप काट लिया करें, ठीक है, ये आपस में कट जाएगा, वैल्यू क्या दे देगा वन। उतना टाइम नहीं होता है, आप तेजी से इस टाइप के क्वेश्चंस को बना सकते हैं। चलिए अब इस टाइप के क्वेश्चंस को थोड़ा सा देख लें, tan A plus B tan two A equal to क्या हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसको हम देखते हैं। यहाँ पर देखिए स्टूडेंट्स क्या दिया गया है क्वेश्चन में, tan A plus B equal to क्या दे दिया गया, हाफ, ठीक है। Tan A minus B equal to एक बट्टे तीन, हम इसको लिख सकते थे इधर इन्वर्स करके टेन को उधर ले गए, A plus B equal to tan inverse क्या हो जाएगा एक बट्टे दो, और ये क्या हो जाएगा समीकरण एक और समीकरण दो लिख देते हैं, ठीक है। उसके बाद चलिए देखते हैं हम इसको हम लिख सकते थे A minus B equal to tan inverse one बट्टे थ्री लिख सकते थे। अब दोनों को इक्वेशन एक और इक्वेशन दो को जोड़ेंगे तो ये क्या हो जाएगा two A equal to tan A plus B, tan inverse A plus B equal to क्या हो जाता है, फार्मूला हो जाता है, आपको पता होगा क्या हो जाता है कि टेन इनवर्स जैसे A plus B X Y का है टर्म में, तो ये क्या हो जाता है tan inverse X plus Y बटे वन माइनस एक्स वाई, यही हो जाता है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा टेन इनवर्स एक बटे दो प्लस एक बटे तीन बटे एक बटे एक बटे दो इंटू एक बटे तीन, ठीक है। और ये वैल्यू क्या दे देगा आपका, तो वो देखिए टेन इनवर्स ये पाँच बटे छः और तीन दूनी छः माइनस एक बटे पाँच बटे छः, ये भी पाँच बटे छः ही दे देगा। तो ये आपस में कट के वैल्यू क्या दे देगा एक, और इधर टू ए इक्वल टू हो गया तो फिर टेन को इधर ले आते हैं हम, तो tan two A tan two A equal to क्या हो गया वन। तो यहाँ पर इसका आंसर टेन टू ए का वैल्यू क्या हो जाएगा वन हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर दो, ठीक है। इस तरीका से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, sine A equal to sine B दे दिया है, तो ए प्लस बी का मान ज्ञात करना है आपको। तो यहाँ पे डायरेक्ट हम साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला लगा करके इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। चलिए देखते हैं।
अब देखिए यहाँ पर दिया गया है साइन ए इक्वल टू क्या दे दिया गया है, sine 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 A equal to one बटे रूट टेन। तो हम कॉस ए यहाँ से निकाल सकते हैं, कॉस ए इक्वल टू क्या हो जाता है one root over one minus sine square A, यानी रूट ओवर वन माइनस एक बटे रूट टेन का स्क्वायर, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, दस में से एक गया नौ, नौ बटे क्या हो जाएगा आपका यहाँ पर दस, तो इसका रूट ओवर करेंगे तो तीन बटे क्या हो जाएगा रूट दस, ठीक है। तो कॉस ए हो गया। उसी प्रकार से हम साइन बी का वैल्यू कितना दिया हुआ है वन बटे रूट थ्री, तो कॉस बी निकाल सकते हैं root over one minus one बटे रूट थ्री का स्क्वायर, ये करेंगे तो वन बटे तीन, तीन माइनस एक गया दो बटे तीन, रूट ओवर रूट टू बटे थ्री, ये क्या हो गया रूट टू बटे थ्री, सॉरी रूट थ्री, ठीक है, रूट टू बटे रूट थ्री। अब हम वैल्यू जानते हैं कि sine A plus B equal to क्या होता है, फॉर्मूला पता है sine A plus B equal to क्या हो जाता है, sine A into cos B plus cos A into sine B. अब फॉर्मूला पुट कर दीजिए, साइन ए का वैल्यू वन बटे रूट टेन और कॉस बी का वैल्यू यहाँ पर क्या आया आपका रूट टू बटे रूट थ्री, तो इसको आप लिख दीजिए प्लस थ्री बटे रूट टेन इंटू वन बटे रूट थ्री। अब नीचे में आपका क्या हो गया, दोनों का गुना करेंगे रूट तीस, ये क्या हो गया आपका रूट तीस, दोनों का वैल्यू सेम ही है, ऊपर में आपका क्या हो गया रूट तीस, तो यहाँ पर आपका रूट टू थ्री प्लस ये हो गया आपका रूट टू, यही हो गया। अब ये हो गया साइन ए प्लस बी, तो A plus B equal to क्या हो गया साइन इनवर्स, इसको हम लिख सकते हैं sine inverse three plus root two बटे थर्टी, यही आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। तो इस तरीका से हम इसका आंसर निकाल सकते हैं, ठीक। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। अब यहाँ पर देखिए ये सिंपल सा क्वेश्चन है, इसको लिख सकते हैं हम two sine theta equal to A square plus one बटे ए, ठीक है। अब क्या है साइन थीटा बराबर ए स्क्वायर प्लस वन बटे ए, ठीक है। और हम जानते हैं कि साइन का वैल्यू क्या माइनस एक से, अगर यहाँ पे साइन ए दिया हो साइन थीटा, तो यहाँ पर हम जानते हैं कि ए का वैल्यू क्या करता है वेरी करता है, ठीक है, यहाँ एक, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा साइन थीटा का वैल्यू माइनस एक के से एक के बीच में वेरी करता है, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अब सिक्सटीन पर आते हैं।
अब देखिए इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे। जनरली आपको पता ही होगा कि क्या हो जाता है, ए प्लस बी का whole square plus A minus B का होल स्क्वायर। इसको लिख लीजिए A square plus two A B plus B square, ठीक है, साइन स्क्वायर थीटा प्लस इधर वाले को भी कर लेते हैं cos square theta minus two sine theta into cos theta plus ये क्या हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा, और ये वैल्यू क्या दे देगा। अब देखिए ये ये कट गया आपका sine square theta plus cos square theta one, और यहाँ पर भी cos square theta plus sine square theta one, यानी वैल्यू क्या दे देगा दो, यानी सिक्सटीन का क्या हो गया ऑप्शन नंबर चार, दो हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें थोड़ा सा कॉन्सेप्ट हम लोग यूज करेंगे। अब यहाँ पर क्या करेंगे हम, टेन इनवर्स वन बटे पाँच को क्या मान लेते हैं, थीटा मान लेते हैं। ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा tan theta equal to one बटे पाँच हो जाएगा, यही हो जाएगा tan theta equal to one बटे पाँच हो जाएगा। अब क्या करेंगे यहाँ पर, तो टेन यहाँ पर टू टेन, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा टू थीटा हो जाएगा, क्योंकि हमने टेन इनवर्स वन बटे पाँच को क्या मान लिया है थीटा। तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, यहाँ पर देखिए अगर हम लिखेंगे तो टेन टू थीटा माइनस आपका क्या हो जाएगा पाई बटे फोर, यानी एक सौ अस्सी बटे फोर, तो एक सौ अस्सी बटे फोर को हम आ, लिख सकते हैं पैंतालीस डिग्री लिख सकते हैं ना, एक सौ अस्सी बटे फोर को हम क्या लिख सकते हैं पैंतालीस डिग्री। चलिए अब यहाँ पर हम फॉर्मूला पे पुट करेंगे टेन ए माइनस बी के फॉर्म में। ठीक है, आपको पता होगा टेन ए माइनस बी का फॉर्मूला क्या होता है, tan A minus B equal to tan A minus tan B बटे one plus tan A into tan B. Tan पैंतालीस का मान आपको पता है एक होता है, यहाँ पे आप टू थीटा निकाल सकते हैं, टेन थीटा का मान आपको पता है एक बटे पाँच, तो tan two theta equal to क्या हो जाएगा, tan two theta equal to आपका टू टेन थीटा बटे क्या हो जाता है one minus tan square theta, यही होता है। तो अब यहाँ से आप निकाल लीजिए टू इंटू वन बटे फाइव इंटू वन बटे ये क्या हो जाएगा वन बटे पाँच का स्क्वायर, यानी एक बटे पच्चीस, पच्चीस में से एक गया चौबीस बटे पच्चीस, यानी दो बटे पाँच गुने पच्चीस बटे चौबीस, पचे पच्चीस और दो से बारह बारह में कट जाएगा, यानी पाँच बटे बारह, ये हो गया आपका पाँच बटे बारह। अब यहाँ पर वैल्यू पुट कर दीजिए, पाँच बटे बारह माइनस वन बटे one plus tan two theta का पाँच बटे बारह इंटू वन। तो अब यहाँ पर वैल्यू पुट करके आप आंसर निकालिए। देखिए अब यहाँ पर वैल्यू क्या हो जाएगा आपका बारह पाँच माइनस बारह बट्टे बारह, और ये क्या हो गया आपका बारह पाँच सत्रह बट्टे बारह, बारह बारह कट गया, बारह में इस पाँच गया माइनस सात बट्टे सत्रह, इसका क्या हो जाएगा माइनस सात बट्टे सत्रह, जो कि ऑप्शन नंबर तीन, ठीक है, ऑप्शन नंबर तीन इसका एग्जैक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर तीन क्या हो जाएगा माइनस सात बट्टे सत्रह, ठीक है। इस टाइप से इस क्वेश्चन को बना लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए स्टूडेंट्स, ये क्या है, कॉस थीटा इक्वल टू आपका वैल्यू क्या दे दिया गया, एक्स दे दिया गया, तो टेन थीटा का वैल्यू पूछ रहा है। तो टेन थीटा बराबर क्या होता है स्टूडेंट्स, साइन थीटा बटे कॉस थीटा, यही होता है। और हम यहाँ पर कॉस थीटा का वैल्यू पता है तो साइन थीटा को हम रूट ओवर लिख सकते हैं, root over one minus cos square theta बटे कॉस थीटा, यानी root over one minus cos theta x square बटे एक्स हम लिख ही सकते हैं। तो यहाँ देखिए ऑप्शन नंबर कौन सा है, ऑप्शन नंबर एक, ठीक है। तो इस तरीका से क्वेश्चन थोड़ा सा वीडियो बड़ा हो रहा है, इसके बाद मैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपको करवाता हूँ। तो यहाँ पर देखिए जैसे अल्फा प्लस बीटा क्या दिया, दिया गया है आपको, alpha plus beta equal to ninety degree, ठीक है। और क्या किया गया है, alpha equal to two beta, तो यहाँ पुट कीजिए अल्फा इक्वल टू क्या दिया, two beta plus beta equal to ninety degree, यानी आपका क्या हो गया three beta equal to ninety degree, तो बीटा इक्वल टू क्या हो गया थर्टी डिग्री आपका बीटा का मान। और यहाँ पे alpha plus beta equal to ninety degree दिया गया है, बीटा इक्वल टू तीस डिग्री इक्वल टू नाइन्टी डिग्री, तो अल्फा इक्वल टू क्या होगा सिक्सटी डिग्री। तो अब यहाँ पुट कर लीजिए कॉस स्क्वायर अल्फा यानी साठ degree plus sine square beta यानी बीटा का वैल्यू कितना है थर्टी डिग्री। अब कॉस साठ का मान आपको पता होगा, कॉस साठ का मान कितना हो जाता है, तो रूट थ्री बाय टू का होल स्क्वायर, ठीक है, सॉरी ये कॉस साठ का मान हो गया आपका एक बटे दो, ठीक है, एक बटे दो का whole square plus sine thirty का मान क्या हो जाता है एक बटे दो का होल स्क्वायर, ठीक है, यही हो जाएगा। अब इसको दोनों को जोड़ लीजिए, एक बटे चार प्लस एक बटे चार यानी दो बटे चार यानी क्या हो जाएगा एक बटे दो। इसको मैं लिख देता हूँ, ठीक है, एक बटे चार प्लस एक बटे चार यानी दो बटे चार यानी एक बटे दो यानी ऑप्शन नंबर तीन, ठीक है। Question number twenty one, actually आधे घंटे से ज़्यादा वीडियो हो रहा है तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी तक ही आज रहने देते हैं। नेक्स्ट पार्ट में जो है आपके नेक्स्ट में करवाऊंगा, तो आप लगातार वीडियो को सारा देख ही लें। इससे क्या होगा कि त्रिकोणमिति के क्वेश्चंस आपको एग्जाम में आसानी से बन जाएंगे, ठीक है। अगर अच्छा लगता है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। अगर आपको पीडीएफ मटेरियल्स चाहिए साइंस या सोशल साइंस के, तो आप नीचे दिए गए जो भी वेबसाइट है उससे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Thank you so much watching for this video.